Hello friends, R&P Classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं RITESH आपके लिए लेकर आया हूं top 10 questions of Current Affairs 2020। तो चलिए सेशन को करते हैं शुरू। पहले क्वेश्चन से, एआरसीआई ने कैंसर के इलाज के लिए कौन सी सामग्री विकसित की है? तो इसका जो सही जवाब है वो है option number C, magnetocaloric material जो है इसका सही जवाब है। International advance research centre for powder metallurgy and new materials यानी कि एआरसीआई, जो कि एक ऑटोनोमस बॉडी है centre of department of science and technology की, इन्होंने एक रेयर अर्थ बेस्ड मटेरियल विकसित किया है जिसका नाम मैग्नेटो कैलोरिक मटेरियल नाम रखा है और जो कि कैंसर के ट्रीटमेंट में काम आएगा। मैग्नेटो कैलोरिक मटेरियल है क्या चीज़? ये हीटिंग को कंट्रोल करते हुए जो ट्यूमर सेल्स हैं उनको मारता है। अगर रेडिएशन थेरेपी की बात करें तो उसके कंपैरिजन में ये टाइम कम लेता है और साइड इफेक्ट्स भी इसके कम हैं। अगले क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है कि भारतीय नौसेना द्वारा ऑपरेशन समुद्र सेतु के तहत इस्तेमाल किए जा रहे आईएनएस का क्या नाम है? तो इसका जो सही जवाब है वो है INS Jalashwa, option number B इसका सही आंसर है। आईएनएस जलाश्व है वो इंडियन नेवी द्वारा चलाया जा रहा है ऑपरेशन समुद्र सेतु के अंतर्गत। इस बार 7 जून को इन्होंने 700 इंडियंस को ट्यूटीकोरिन बंदरगाह पर माले और मालदीव से लेकर इनको ये इस बंदरगाह पे उतारा। और अगर बात करें पूरे सेशन की तो आईएनएस जलाश्व ने अब तक 2672 इंडियंस को निकाला है वंदे भारत मिशन के अंतर्गत। अगर क्वेश्चन 3 में आते हैं तो नीति आयोग के सीईओ कौन है? इसके जो सीईओ हैं option number D Amitabh Kant इसका सही आंसर। इस बार नीति आयोग ने आगामी और ओमदियार नेटवर्क इंडिया के साथ मिलते हुए एक वर्चुअल मीटिंग स्टार्ट की है जिसका नाम ओडीआर है, यानी कि ऑनलाइन डिस्प्यूट रिजोल्यूशन। 6 जून 2020 को स्टार्ट किया है इसको। और इसके अंतर्गत क्या है कि जो नॉर्मल डिस्प्यूट्स हैं, स्मॉल डिस्प्यूट्स हैं, मीडियम वैल्यू के केसेस हैं, उसको देखा जाएगा। अगर नीति आयोग के सीईओ की बात करें तो वो अमिताभ कांत हैं। वाइस चेयरमैन ऑफ नीति आयोग वो है राजीव कुमार। अगले क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है कि 8 जून से तीन, 3 जुलाई 2020 तक the National Museum of Modern Art द्वारा आयोजित कार्यक्रम का नाम क्या है? तो इसका जो आंसर है वो है online NEMSA 2020। National Gallery of Modern Art जो एनजीएमए है वो ऑनलाइन नेमसा 2020 जो कि समर आर्ट प्रोग्राम है उसको रन कर रहा है। ये जो प्रोग्राम है 8 जून से लेकर 3 जुलाई 2020 तक चलेगा।
इसमें जो है चार वर्कशॉप को तैयार किया गया है, जैसे कि painting workshop, sculpture workshop, print making and Indrajaal जो कि मैजिक ऑफ आर्ट है। इन सब चीज़ों को शुरू किया जाएगा 8 जून से 2000, 8 जून 2020 से 3 जुलाई 2020 तक। अगर डायरेक्टर जनरल ऑफ एनजीएमए की बात करें तो वो श्री अद्वैता चरण गरनायक हैं और मिनिस्टर ऑफ कल्चर की बात करें तो प्रहलाद सिंह पटेल हैं। अगले क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है कि किन दो देशों ने 4 जून 2020 को अपना पहला आभासी द्विपक्षीय शिखर सम्मेलन आयोजित किया? इसका जो सही जवाब है आंसर वो है option number A, India and Australia. इस बार प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया और ऑस्ट्रेलिया दोनों ने मिलकर एक फर्स्ट वर्चुअल बायलैटरल समिट शुरू की है, जिसके अंतर्गत अग्रीमेंट में साइन हुआ है, जैसे कि public perform defence critical technology जैसे जो भी चीज़ें हैं इन दोनों बीच के कंट्रीज के बीच में अग्रीमेंट हुआ है। और ऑस्ट्रेलियन प्राइम मिनिस्टर ने जो कि स्कॉट मॉरिसन है, उन्होंने आपकी इंडिया का सपोर्ट किया है, जो इंडिया डिमांड कर रहा है कि यूएनएससी यानी कि यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल में मेंबरशिप के लिए। और ऑस्ट्रेलिया ने न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप एनएसजी में भी मेंबरशिप मिले इसको, उसका भी सपोर्ट किया है। और ऑस्ट्रेलिया ने अपने इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी आईईए स्ट्रेटजिक जो पार्टनरशिप है इंडिया के साथ, उसमें भी आगे बढ़ने का इसमें अंदेशा बताया है कि वो साथ में करेंगे। और इस ये जो मीटिंग है वो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो संबंध है वो और मजबूत करने के लिए की गई थी। आईईए का अगर हेड क्वार्टर की बात करें तो वो है पेरिस और फ्रांस, जो कि फ्रांस में है। अगले क्वेश्चन में छः में पूछा गया है कि पापुआ न्यू गिनी में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है सुशील कुमार सिंघल। सुशील कुमार सिंघल अभी तक जॉइंट सेक्रेटरी थे मिनिस्ट्री में और अब की नेक्स्ट हाई कमिश्नर इंडिया के चुने गए हैं और जो कि पापुआ न्यू पापुआ न्यू गिनी के नए हाई कमिश्नर चुने गए हैं। मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की बात करें तो वह है डॉक्टर एस जयशंकर और minister of state for external affairs की बात करें तो वह है वी मुरलीधरन। अगले क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया है कि किस व्यक्ति को एडिडास इंडिया ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? इसका जो सही जवाब है वो है मानसी चिल्लर। मानसी चिल्लर इसका सही आंसर है। जो Indian arm of German sport brand Adidas company है, उन्होंने थर्सडे का अनाउंस किया है कि मानुषी चिल्लर को उनका एम्बेसडर चुना जाएगा। और मानुषी चिल्लर की बात करें तो इंडियन एक्ट्रेस और मॉडल हैं जो कि 2017 में मिस वर्ल्ड का भी खिताब जीती थी। अगले क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है कि 2022 एएफसी महिला एशियन कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसका जो सही जवाब है वो है option number A, India. India इसका सही जवाब है।
इस बार एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन जो है उसने इंडिया को बनाया है 2022 के लिए वुमेन्स एशियन कप जो होना है उसमें इंडिया होस्ट करेगा। और हेडक्वार्टर अगर बात करें एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन का तो वो कुआलालंपुर मलेशिया में है। और प्रेसिडेंट की बात करें तो सलमान बिन इब्राहिम अल खलीफा। और ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन मतलब कि इंडियन यहाँ के हेडक्वार्टर की बात करें तो वह है द्वारका दिल्ली में और प्रेसिडेंट यहाँ के प्रफुल्ल पटेल हैं। अगले क्वेश्चन में भारत में किस राज्य ने हाल ही में फूड फॉरेस्ट परियोजना की शुरुआत की है, परियोजना को लागू किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है केरला। इस वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पे केरला जो है वो पहला राज्य बना फूड फॉरेस्ट में अपने को जोड़ने के लिए और इसने फूड फॉरेस्ट की शुरुआत पलक्कड़ डिस्ट्रिक्ट से की है और as a part of tribal comprehensive development programme in Kerala food forest project जो है वो आ, महिला किसान सशक्तिकरण परियोजना के साथ मिलते हुए, जो कि एक सेंट्रल गवर्नमेंट की योजना है, उनके साथ जुड़ते हुए इसकी शुरुआत की है। और इस प्रोजेक्ट का जो मेन मकसद है वो फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड करना है एक सौ बानवे ट्राइबल विलेजेस को जो कि अट्टापडी में है। अगर कैपिटल की बात करें केरल की केरल की तो वो है तिरुवनंतपुरम और चीफ मिनिस्टर वहाँ के पिनरई विजयन हैं। गवर्नर यहाँ के आरिफ मोहम्मद खान हैं। क्वेश्चन नंबर 10 में दोस्तों पूछा गया है कि किस संस्थान ने पानी से हाइड्रोजन उत्पादन के लिए कम लागत वाले उत्प्रेरक का निर्माण किया है? जो इसका सही आंसर है वो है option number D, C E N S. Hydrogen जो कि एक फ्यूचर एनर्जी स्रोत है हमारा और सबसे साफ सुथरा स्रोत है जो कि पॉल्यूशन नहीं फैलाता है। इसको वाटर से निकालने की जो टेक्निक है इसका इस बिना कार्बन फुटप्रिंट के ये टेक्निक का खोज अभी किया गया है। साइंटिस्ट जो कि हैं centre for nano and soft matter sciences यानी कि सी एन एस, जो कि ऑटोनॉमस बॉडी है department of science and technology D S T की, उन्होंने पाया है low cost efficient way hydrogen को जनरेट करने का पानी से। ये जो मटेरियल इन्होंने कैटलिस्ट यूज़ किया है वो है मॉलिब्डेनम। अगर इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो वह है न्यू दिल्ली में और मिनिस्टर इसके डॉक्टर हर्षवर्धन हैं। और क्वेश्चन ऑफ द डे की बात करें तो 8 जून किसके रूप में मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर जो दोस्तों वह है वर्ल्ड ओशियन डे। और इसी के साथ आज का हमारा सेशन यहीं पे दोस्तों खत्म होता है। हम अगले सेशन में फिर से मिलेंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी अगली वीडियो आपको मिलती रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।